हेलो दोस्तों, आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में आप जानने वाले हैं वुड श्रेडर मशीन के बारे में। वुड श्रेडर मशीन का मतलब यह होता है कि लकड़ी का चूरा बनाने वाली मशीन। अब ये मशीन कहाँ काम आती है, किसके लिए फायदेमंद है? ये मशीन काम आती है जो वेस्टेज टहनियाँ है, जो वेस्टेज लकड़ी है, जो यानी कि कहीं पे भी काम नहीं आ रही है, उन लकड़ियों का और उन वेस्टेज टहनियों का चूरा बना लिया जाता है। अब ये चूरा क्या काम आता है वो समझते हैं। ये सबसे ज़्यादा काम आती है जैविक खेती में। जैविक खेती में कैसे? जैविक खेती में खाद बनती है, हरी खाद बनती है, गोबर की खाद बनती है। हरी खाद में क्या होता है, जो वेस्टेज टहनियाँ होती हैं उन सभी को वहाँ पे सड़ाया जाता है, लेकिन पत्तियाँ पत्तियाँ सड़ जाती है, लेकिन वो टहनियाँ क्या होती है वो सड़ती नहीं है। लेकिन अगर आप इस मशीन से आप लेकिन आप लेकिन अगर आपके पास ये मशीन है तो आप आसानी से उन टहनियों का चूरा बना सकते हैं और हरित खाद बना सकते हैं। अब दूसरी बात आती है कि जैसे अगर आपने पपीता बोया है, पपीता बोने के बाद पपीता तो ऊपर से ख़त्म हो गए हैं, आपने ले लिए हैं, उसके बाद में जो उसके जो तने रहते हैं यानी कि पेड़ रहते हैं इतने मोटे मोटे, अब वो वहाँ पे क्या है, अगर आप कहीं से भी काट के अगर साइड में डाल दोगे तो काफ़ी टाइम लग जाता है सड़ने में। लेकिन अगर यहाँ पे ये मशीन है तो उस पपीता के जो डंठल हैं उनको यहाँ पे सीधा डालिए और चूरा हो जाएगा और वो चूरा हरित खाद में बदल जाएगा। नेक्स्ट ये काम आएगा कि जो लकड़ी का चूरा है वो सूखने के बाद जो ईंटों का भट्टा पकाते हैं उसमें भी काम आता है। अगर अपन मशीन के ओवरव्यू की बात करते हैं तो यहाँ पर दो मॉडल दिखाई दे रहे हैं आपको। थोड़ा सा चेंजेस लग रहा है इस मॉडल में और इस मॉडल में, वैसे काम इन दोनों का एक ही है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ऊपर साइड में यहाँ पर इनलेट दिया गया है यानी कि हॉपर दिया गया है। इस हॉपर में जो भी लकड़ी होती है, जो टहनियाँ होती हैं, उसको यहाँ पे इनलेट किया जाता है और इनलेट होने के बाद यहाँ पहुँचती है। यहाँ पहुँचते ही यहाँ पे कुछ ब्लेडें लगी हुई हैं और वो जो ब्लेडें हैं वो जो लकड़ी है उसको काट देती है, चूरा बना देती है। चूरा बनाने के बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं ये उसका आउटपुट है यानी कि आउटलेट है। जो भी यहाँ से बुरादा आ रहा है वो यहाँ से इस साइड आ जाएगा और उसमें भी आप देख सकते हैं कि इस साइड आ जाएगा। उसके बाद में अब ये ऑपरेट कैसे होती हैं, क्या इसको ऑपरेट करने के लिए हमें बिजली की जरूरत पड़ती है? नहीं साथियों, बिजली की जरूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पे बिना बिजली से चलने वाली मशीनें हैं ये। यहाँ पे आप आगे की साइड में आप देखते हैं तो यहाँ पे फोर स्ट्रोक इंजन लगा हुआ है। इस इंजन के ऊपर यहाँ पे एक पेट्रोल का टैंक दिया गया है जहाँ पे आप पेट्रोल डाल सकते हैं। इसके बाद में यहाँ से आपको स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने के लिए आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक रस्सी दी गई है, इस रस्सी को खींचते हैं। जैसे आप रस्सी को खींचते तो ये स्टार्ट हो जाती है। स्टार्ट होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जहाँ से हैंडल है, हैंडल के यहाँ पे ही एक्सीलेटर दिया गया है। जैसे आप एक्सीलेटर को खींचते हैं, जैसे जैसे एक्सीलेटर को खींचा जाता है मशीन जैसे जैसे चलती रहती है।
और उसके बाद में जो बुरादा है वो लकड़ी का चूरा है वो हो जाता है। सेम इस मशीन में भी दिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा सिस्टम ये का ये दिया गया है। इसमें भी फोर स्ट्रोक इंजन है। ऊपर के साइड में आप देख रहे हैं कि इंजन के ऊपर यहाँ पे पेट्रोल डाला जाता है, यानी कि पेट्रोल से ये चलती है। इसके बाद में सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये जो मशीन है वो पोर्टेबल मशीन है। पोर्टेबल का मतलब ये होता है कि एक जगह से दूसरे जगह पर आसानी से ले जाया जा सकता है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हैंडल है, हैंडल को पकड़कर आप आराम से इधर-उधर खींच सकते हैं, यानी कि खेत पे ले जा सकते हैं, अपने बाड़े में ले जा सकते हैं, उसके बाद में छाया में ले जा सकते हैं, जहां चाहे आप इसको इधर-उधर कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंजन दिया गया है, इंजन की कैपेसिटी 212 सीसी है और 4 स्ट्रोक का इंजन है। 4 स्ट्रोक का इंजन का मतलब ये होता है कि अलग से पेट्रोल के साथ में ऑयल नहीं डालना पड़ता है। ऑयल डालना है तो अलग से यहाँ पे दिया गया टैंक ऑयल के लिए, जिसमें 4 स्ट्रोक इंजन ऑयल डाला जाता है। 4 स्ट्रोक इंजन ऑयल का मतलब ये होता है कि जो बाइक के इंजन में जो ऑयल डाला जाता है वही ऑयल इसमें भी डाला जाता है। इसके ऊपर पेट्रोल का टैंक दिया गया है। पेट्रोल इसमें यानी कि 2 से 2.5 लीटर तक पेट्रोल इसमें आराम से आ जाएगा और एक घंटे का 800 से 900 एम एल पेट्रोल की खपत होती है। अगर इसमें वारंटी की बात करते हैं तो यहाँ पर एक साल की आपको वारंटी मिल जाती है। अगर इसमें कोई भी इशू आता है तो एक साल तक कंपनी आपके साथ में है। और खरीदने के लिए CA Mahadev यानी कि इसके जो ब्रांड है वो महादेव ब्रांड है, तो नंबर दिए गए नंबर पर आप संपर्क करके खरीद सकते हैं। साथ ही में आप देख रहे हैं कि इसके साथ में एक ये जो इक्विपमेंट है वो फ्री में दिया जाता है आपको। कई सारी कंपनीज हैं वो फ्री में नहीं देती हैं, लेकिन यहाँ पे ये जो महादेव ब्रांड है वो आपको ये फ्री में देगी। इसका काम रहता है कि जैसे यानी कि जो बुरादा है उसको आप, आ, ऐसे ऐसे करके यानी कि इकट्ठा कर सकते हैं और एक साइड कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा SHARE करना है, LIKE करना है। साथ में अगर आपका कोई भी सुझाव हो या फिर सवाल हो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। और इस वीडियो को अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को LIKE और फॉलो जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।